फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका shail ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी। वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा, I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा।
आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स arhar daal ki khichdi. जैसे maker sakranti में जो khichdi बनती है ना, वही khichdi आज हम बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने लिए हैं एक कटोरी अरहर की दाल। तो हम arhar daal ki khichdi बना रहे हैं, इसलिए मैंने यहाँ अरहर दाल लिया हुआ है। एक कटोरी मैंने लिया है मटर, और इधर सब्जियों में मैंने लिया है एक प्याज, एक फूल गोभी लिया है, दो टमाटर लिया है, हरी मिर्च लिया है, लहसुन लिया है, गाजर लिया है, आलू लिया है और धनिया पत्ती और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने। ये नीचे में है, ये देखिए। तो इन सब्जियों को सबको हमें अच्छे से कट करके और धोना है। तो सब्जियों में आप अपने पसंद के अनुसार कुछ भी ले सकते हैं, जैसे भाटा ले सकते हैं, शिमला मिर्च ले सकते हैं, आपको जो पसंद हो। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अरहर की जो दाल है उसे हमें अच्छे से धो लेना है। तो इसे एक बड़ा बर्तन में डाल के और इसे हम पहले अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ अरहर की दाल की खिचड़ी बना रहे हैं, इसलिए अरहर दाल जो है हमें पहले पका लेना है। जैसे मूंग दाल की खिचड़ी बनती है तो मूंग दाल की खिचड़ी जब आप बनाएं ना तो चावल दाल आप एक साथ ही ऐड कर दें तो दाल पक जाती है, लेकिन अरहर दाल जो है नहीं पकती, इसलिए अरहर दाल को हम पहले पकाएंगे, इसके बाद खिचड़ी बनाएंगे। तो चलिए मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से हमें arhar daal ki khichdi बनानी है। तो दाल को मैंने धो लिया और यहाँ मैंने कुकर में डाल दिया। ये तीन लीटर वाला प्रेशर कुकर है। अब इसमें डालेंगे पानी। तो पानी हम पाँच से छः कटोरी डालेंगे। जिस कटोरी से हमने दाल लिया था ना, उसी कटोरी से यहाँ हम पाँच से छः कटोरी अभी स्टार्टिंग में इतना ही पानी डालेंगे। अभी हमें बस दाल को पकाना है। तो चलिए पहले पानी डाल देते हैं और इसके बाद इसमें हम डालेंगे नमक और हल्दी। बाकी अभी इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना, बस नमक हल्दी डाल के आपको पहले दाल को पका लेना है। तो पहले मैं पानी डाल लेती हूँ। तो छः कटोरी यहाँ मैं पानी डाल रही हूँ। और जब तक ये दाल हमारी पकती रहेगी ना, तब तक हम सारी सब्जियों को अच्छे से कट करके और धो लेंगे। तो एक साथ हमारा सारा काम हो जाएगा। तो पानी डाल दिया। नमक मैं खिचड़ी के हिसाब से अभी ही यहाँ मैं डाल दे रही हूँ पूरा नमक। तो नमक आप टेस्ट के अनुसार ऐड कीजिएगा, ध्यान रखिएगा कि नमक ज़्यादा ना हो, भले कम हो जाए तो आप बाद में ऊपर से और डाल सकते हैं। तो मैं खिचड़ी के हिसाब से यहाँ नमक पूरा डाल दी। अब डालेंगे एक चम्मच हल्दी भर के। अब इसका ढक्कन लगा के और गैस पे चढ़ा देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसमें हम कम से कम तीन सीटी, तीन से चार सीटी हमें लगाना है। तो मैंने यहाँ गैस के ऊपर चढ़ा दिया, गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। अब इधर जो सब्जियाँ हैं ना, उसे हम फटाफट से काट के धो लेंगे अच्छे से, तब तक हमारा इधर दाल भी पक जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, गोभी को कट कर लेंगे और गोभी को कट करके इसमें हम गर्म पानी डाल देंगे। गर्म पानी में हम गोभी को थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। तो इतने बड़े बड़े जो गोभी के पीसेस हैं, बस इतने ही बड़े बड़े हमें रखना है। आप चाहें तो थोड़ा बड़ा भी रख सकते हैं, लेकिन इतना बड़ा ठीक है। तो बस इतने बड़े बड़े हम गोभी को कट करते जाएंगे। तो एक गोभी मैंने कट किया तो मुझे लगा कि थोड़ा कम है, तो मैंने फिर एक गोभी और लिया था। तो ये देखिए एक गोभी मैंने और ले लिया और इसे भी हम उतना ही बड़ा बड़ा साइज रखेंगे। तो गोभी पूरा मैंने काट दिया। अब इसमें हम डाल देंगे गर्म पानी और गर्म पानी डाल के इसे हम एक साइड छोड़ देंगे और बाकी सब्जियां हमें काट लेनी है। तो आलू को भी आप जैसे सब्जी के लिए काटते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही आलू को काट लीजिएगा। और ये नया वाला आलू है, नया आलू ही ऐड कीजिएगा। पुराना आलू जो है ना वो थोड़ा मीठा मीठा लगता है, तो पुराना आलू ऐड मत कीजिएगा khichdi में। अगर नहीं मतलब ना हो आपके पास तो फिर आप रहने दीजिएगा आलू को, और नहीं तो फिर नया आलू ही ऐड कीजिएगा। और अभी मार्केट में नए आलू ही आ रहे हैं ज़्यादा। हमारे यहाँ तो मतलब ज़्यादा महंगा, मतलब ज़्यादा महंगा नहीं है आलू, बीस रुपये किलो हमारे यहाँ चल रहा है। तो अब क्या करेंगे, गाजर को भी छील लेंगे और इसे भी हम पीसेस में मतलब कट कर लेंगे। तो चलिए फटाफट से हम सारे सब्जियों को काट के अच्छे से धो लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तब तक हमारा इधर दाल भी अच्छे से पक जाएगा और इसके बाद हम khichdi बनाना स्टार्ट करेंगे। तो मैं यहाँ चार पाँच लोगों के हिसाब से khichdi बना रही हूँ और आपको जैसे ज़्यादा बनाना हो ना तो आप दाल की मात्रा और चावल की मात्रा बढ़ा दीजिएगा। तो मैं एक कटोरी अरहर की दाल ली हूँ और दो कटोरी इसमें मैं चावल ऐड करने वाली हूँ। और ज़्यादा बनाना हो तो आप अरहर की दाल दो कटोरी कर दीजिएगा और चावल आप चार कटोरी कर दीजिएगा या पाँच कटोरी भी कर सकते हैं, या किसी भी आप गिलास से नाप लीजिए, कटोरी कप जिससे भी आपको नापना हो आप नाप सकते हैं। तो गाजर आलू सब मैंने छील लिए। अब इसे फटाफट से मैं काट के और धो लेती हूँ झटपट से। इसके बाद हम फटाफट से khichdi बनाएंगे। तो हमारे यहाँ मकर संक्रांति में इसी तरह से khichdi बनती है। आपके यहाँ मकर संक्रांति में khichdi बनती है या नहीं मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में, ताकि हमें भी पता चल सके कि आपके साइड किस तरह से मनाई जाती है। हमारे यहाँ जैसे दही चूड़ा, जिसे पोहा है तो उसे दही चूड़ा ही हमारे यहाँ बोलते हैं, और फिर ये khichdi बनती है। तो सारे सब्जियों को मैंने अच्छे से काट के और धो लिया। ये देखिए धनिया पत्ती को भी मैंने अच्छे से मतलब धो के और उसके बाद उसे भी कट कर लिया, टमाटर कट कर लिया और यहाँ मैंने लिए हैं दो कटोरी चावल। एक कटोरी जो दाल लिया था मैंने, उसी कटोरी से दो कटोरी मैंने चावल ले लिया है। तो चावल को भी हम धो लेंगे, इसे पानी में हमें डाल के छोड़ना नहीं है, धो लेना है। तो यहाँ मैंने चावल को अच्छे से तीन से चार बार धो लिया। अब गैस ऑन करके एक कढ़ाई चढ़ाया मैंने। तो हमें सबसे पहले सब्जियों को फ्राई करना है। तो यहाँ हम डालेंगे तेल। तो तेल कम से कम हम तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। इसके बाद डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता दो टुकड़ा करके हींग डाल देंगे, छोटी चम्मच से आधी चम्मच, और इन सबको थोड़ा सा भुन जाने देंगे। अब इसके बाद डालेंगे कटी हुई लहसुन, अदरक और मिर्च को ना लंबे लंबे आकार में मैंने काटा है, जैसे बीच से चीरा लगा के और लंबे आकार में काटा है। इसे थोड़ा सा हम पहले भून लेंगे, इसके बाद इसमें हम डालेंगे प्याज। तो कई बार होता है ना कि बहुत से लोग सब्जियों को बस बिना फ्राई किए khichdi में डाल देते हैं, तो उससे ज़्यादा अच्छा टेस्ट नहीं आता है। इस तरह से फ्राई करके डालेंगे ना तो khichdi बहुत टेस्टी बनती है, खाने में बहुत अच्छा लगता है। इसीलिए सब्जियों को फ्राई करके ही डालिएगा। तो प्याज डाल दिया और प्याज को डाल के हम इसे अच्छे से भून लेंगे। और जैसे ही प्याज भून जाएगा ना तो सब्जियों को हमें एक एक करके डालते जाना है। तो आप कोई भी सब्ज़ी को आगे पीछे डाल सकते हैं। तो प्याज जैसे ही भुनेगा तो सब्जियों को मैं यहाँ ऐड कर दूँगी और सब्जियों को डाल के भी हमें अच्छे से एकदम से भून लेना है। तो प्याज हमारा भून गया। अब चलिए हम सब्जियों को डाल देते हैं। तो यहाँ मैं पहले गोभी को डाल रही हूँ। तो एक एक करके सारी सब्जियों को डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो सब्जियों को पहले हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। मटर को थोड़ा लास्ट में डालिएगा, क्योंकि मटर जैसे लास्ट में फर्स्ट में आप डाल देंगे ना तो मटर जो है एकदम से मतलब बहुत ज़्यादा गल जाते हैं, पक जाते हैं, इसलिए मटर को आखिरी में हम डालेंगे। गाजर डाल रही हूँ यहाँ मैं। तो ये टेस्टी ना आप इसके साथ हरी चटनी बना लीजिए या फिर आप इसके साथ चोखा बना लीजिए, तो बहुत अच्छा लगता है खाने में। इसके साथ मैंने चोखा बनाया हुआ है आलू का khichdi के साथ में। सारी सब्जियों को डाल के लगातार चलाते हुए इसे हमें अच्छे से पहले भून लेना है। तो सब्जी और मसाले सब हम भून के ही khichdi में ऐड करेंगे। ये khichdi बहुत जल्दी फटाफट से बन जाती है, बहुत इजी है बनाना। तो जैसे ही सब्जियां थोड़ी सी फ्राई हो जाएंगी तो यहाँ हम डाल देंगे मटर को, और मटर को डाल के भी अच्छे से हमें पहले भून लेना है। इसके बाद यहाँ हम डालेंगे मसाले। तो मसाले में ज़्यादा कुछ हमें नहीं डालना है, बस बेसिक से मसाले जो हैं बस वही हमें डालना है। तो नमक हल्दी हम दाल में डाल चुके हैं, इसलिए यहाँ मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, और इन सबको डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मसाले में बस हमें यही डालना है, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, बस यही हमें khichdi में ऐड करना है। तो मसाले डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम डाल देंगे टमाटर।
और टमाटर डालने के बाद इसे हम अच्छे से फिर से भून लेंगे ताकि मसाले जो हैं अच्छे से भून जाएं, कच्चापन ना रहे। और सब्जियां जो है ना वो तो khichdi में जाने के बाद में गल जाएंगी, बस इसे हमें फ्राई करना है, पकाना नहीं है सब्जियों को। तो बस थोड़ा सा टमाटर डाल के और थोड़ी देर हम इसे और भून लेंगे। इसके बाद चलिए अब हम khichdi बनाना स्टार्ट करेंगे। और जैसे आप कुकर में ही khichdi बना रहे हैं ना, तो क्या कीजिएगा कि सब्जियों को पहले कुकर में भून लीजिएगा और भूनने के बाद में आप उसी में चावल और जैसे मूंग की दाल की बना रहे हैं तब की बता रही हूँ आपको मैं, तो आप दाल चावल एक मतलब एक साथ डाल दीजिएगा और पानी डाल दीजिएगा और मात्र एक सीटी लगा दीजिएगा। लेकिन यहाँ आज मैं बना रही हूँ इस बर्तन में, हमारे यहाँ इसे डेगची बोला जाता है, तो ये स्टील की डेगची है मेरे पास, तो मैं इसी में बना रही हूँ। तो जैसे ये गर्म हो गर्म हो जाएगा ना तो इसमें हम डाल देंगे दाल, जो दाल हमने बना के रखा है कुकर में, तो वही दाल मैं यहाँ डाल रही हूँ। तो पूरा दाल मैंने डाल दिया इसमें। और इसके बाद ना इसमें हम डालेंगे सब्जियों को और पानी इसमें डालना है। तो मैंने एक साइड गर्म पानी करके रखा हुआ है, ठंडा पानी हम ऐड नहीं करेंगे। तो कम से कम इसमें चार से पाँच गिलास हम गर्म पानी ऐड करेंगे। तो ये जो पानी डाल रही हूँ ना, ये गर्म पानी है। तो पानी डाल दिया। अब डालेंगे सब्जियों को जो हमने फ्राई करके रखा है और इसके बाद हम डाल देंगे चावल और उसके बाद हमें khichdi को पकने देना है। तो सब्जियों को डाल देना है पूरा। बनने के बाद आप देखिएगा इतना टेस्टी दिखता है ना, मतलब खाने में टेस्टी, देखने में भी टेस्टी। तो सब्जियों को थोड़ा थोड़ा करके मैं पूरा डाल दे रही हूँ। तो सब्जियों को डाल दिया और अच्छे से ऐसे मिक्स कर देंगे। अब डाल देंगे इसमें चावल और इसे कवर करके हम पकने देंगे जब तक कि चावल हमारा पक ना जाए और सब्जियां जो हैं वो पक ना जाए। तो चलिए चावल को फटाफट से डाल देते हैं। एक घंटे में ये khichdi बनकर तैयार हो गई थी। और हमारे यहाँ अक्सर शनिवार को मतलब इस तरह की khichdi बनती है, लगभग लगभग हर शनिवार को इस तरह की khichdi बनती है। कोई जैसा कोई सा शनिवार रहता है वो छूट जाता है, लेकिन लगभग हर शनिवार को बनती ही है। तो ऐसे पूरा चावल को हम डाल देंगे। कई बार होता है कि ये सारी सब्जियां घर में नहीं रहती तो फिर हम सिंपल वाली khichdi बना लेते हैं। जैसे सिंपल वाली khichdi बना के फिर तड़का लगा लेते हैं, घी, जीरा, तेज़पत्ता और लाल मिर्च का। और जैसे ये सारी सब्जियां रहती है तो फिर इसी तरह से हम khichdi बनाते हैं। तो इस तरह की khichdi बच्चों को भी काफ़ी पसंद आती है। आप अपने घर में बनाइएगा, बच्चों को भी काफ़ी पसंद आएगा। तो चावल मैंने पूरा डाल दिया और इसे कवर कर देंगे और हम इसे पकने देंगे। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता पकने में, पंद्रह से बीस मिनट में ये पक के तैयार हो जाते हैं। और अगर आपको लगे ना कि khichdi गाढ़ी हो रही है तो आप इसमें गर्म पानी ऐड और ऊपर से कर सकते हैं। बस एक बात का ध्यान रखिएगा कि ठंडा पानी ऐड मत कीजिएगा, आप गर्म पानी ऐड कीजिएगा।
तो ये देखिए चावल जो है वो पक गए हैं, सब्जियां भी पूरी पक गई हैं। और मुझे बाद में लगा कि जैसे खिचड़ी थोड़ी गाढ़ी हो रही है तो मैंने थोड़ा गर्म पानी इसमें और ऐड किया था, क्योंकि ठंडा होने के बाद कई बार होता है ना कि खिचड़ी और गाढ़ी हो जाती है, इसीलिए थोड़ा अभी स्टार्टिंग में पतला रखेंगे। तो मैंने थोड़ा और गर्म पानी किया था और उसे भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। आप देख रहे होंगे एक कटोरी अरहर की दाल और दो कटोरी हमने चावल लिया था और इतना ज़्यादा खिचड़ी बनकर तैयार हुआ। मैंने पाँच लोगों को सर्व किया था और उसके बाद भी खिचड़ी बच गई थी। तो अब डाल देंगे ऊपर से हम धनिया पत्ती ढेर सारा, तो इससे बहुत अच्छा मतलब टेस्ट आ जाता है खिचड़ी में। तो पूरा धनिया पत्ती ऐसा करके हम डाल देंगे और इसे डाल के मिक्स कर देंगे और लास्ट में ना एक चम्मच भर के इसमें हम ऊपर से घी डाल देंगे और ये हमारा झटपट मकर संक्रांति वाला खिचड़ी जो है बनकर तैयार हो गया। अगर इससे आप और भी पतला रखना चाहते हैं ना तो आप इसमें गर्म पानी और थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। नमक आप टेस्ट करके देख लीजिएगा कि नमक कम है तो आप नमक भी ऊपर से थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच घी डाल दिया ऊपर से और घी जो है अपने आप पिघल के सारे खिचड़ी में अच्छे से घुल मिल जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आपको पास से दिखा रही हूँ, ये हमारी खिचड़ी जो है बनकर तैयार हो गई। आप इसे गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। आप इसके साथ चोखा रख लीजिए, अचार रख लीजिए, पापड़ रख लीजिए, ये सबके साथ बहुत अच्छी लगती है। तो आप इस मकर संक्रांति को इस तरह से खिचड़ी ज़रूर बनाकर देखिएगा। अगर आपके यहाँ खिचड़ी बनाई जाती है तो इस तरह से बनाकर देखिएगा। I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी इधर उधर मत जाइएगा। तो ये देखिए मैंने थाली में निकाला है, साथ में चोखा रखा है आलू का, तो दो थाली में मैंने निकाला है, आपको पास से दिखा रही हूँ। तो चलिए फिर मुलाकात होगी एक अच्छी सी शानदार रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।